17 अगस्त 2013 को इलाहाबाद के आनंद भवन में एक कांग्रेसी कार्यकर्ता ने एक पोस्टर लगाया था, जिस पोस्टर पर प्रियंका गांधी के लिए उनकी तस्वीर के साथ कुछ लिखा हुआ था, जिसमें क्या लिखा था आप सब भी सुनेगा और खुशबू सुंदर स्पेशली आप सुनिएगा। मैया रहती है बीमार, भैया पर बढ़ गया है भार, प्रियंका फूलपुर से बनो उम्मीदवार, पार्टी का करो प्रचार, कांग्रेस की सरकार बनाओ तीसरी बार। इस पोस्टर को लगाने वाला कार्यकर्ता इलाहाबाद कांग्रेस के शहर का महासचिव हसीब अहमद था, जिसे तुरंत पार्टी से निलंबित कर दिया गया था। अब प्रियंका गांधी को महासचिव बनाया जाना, पूर्वी यूपी का कमान देना भूल सुधार है?
बिल्कुल नहीं, उस वक्त जो बात थी और आज भी जो बात है दोनों अलग बातें हैं। उस वक्त जब आप जो 2013 की बात कह रही हैं, उस वक्त ये था कि प्रियंका जी ने कभी नहीं कहा है कि मैं एक अध्यक्ष बनना चाहती हूँ या कांग्रेस पार्टी में एक पोजीशन या एक पावर पावरफुल पोजीशन में रहना चाहती हूँ। हमेशा वो दूर रही है, वो हमेशा पॉलिटिक्स में, हालाँकि वो गई हैं, हमने देखा है कि इलेक्शन के वक्त उन्होंने प्रचार किया है, हमने ये भी देखा है कि वो पीछे से काम करती रही हैं, लेकिन एक एक्टिव पॉलिटिशियन के तौर पर उन्होंने कभी ये कोशिश नहीं की है कि मैं आगे बढ़ूँ। उनका हर वक्त मौका गया दिया गया था, लेकिन उन्होंने कभी भी इस बात को हामी नहीं भरी।
खुशबू सुंदर,
और आज आज जो आप कहते हैं
2013 और आज क्या फर्क है 2019 में, जरा बताइए।
पर कुछ नहीं है, यही है कि आज प्रियंका जी तैयार हैं, उस वक्त वो तैयार नहीं थी, वो एक्टिव पॉलिटिक्स जो कहते हैं उसके लिए तैयार नहीं थी। कभी भी एक पॉलिटिशियन जो बनता है, जो एक पार्टी में आना चाहता है, एक पोजीशन हासिल करना चाहता है, उसे 100% अपने आप को उस पोजीशन के लायक बनाना पड़ता है और वो 100% अप जी सॉरी,
राहुल गांधी से ज्यादा एक्टिव थी कि नहीं थी उस वक्त? राहुल गांधी से उस ज्यादा एक्टिव थी कि नहीं थी प्रियंका गांधी उस वक्त 2013 में?
तो आज राहुल गांधी है, उसके बाद उसके बाद तो उन्होंने कहा ही नहीं कि मुझे एक्टिव रहना है। आपने कभी सुना है कि प्रियंका जी ने कोई टेलीविजन इंटरव्यू दिया हो या कहीं पेपर वाले को इंटरव्यू दिया हो या अपने आप को आगे बढ़ाया हो? वो तो बिल्कुल हमेशा पीछे रही है, पॉलिटिक्स में उन्होंने इंटरेस्ट ही नहीं दिखाया है। लेकिन आज जब वो एक पूर्व उत्तर प्रदेश की अध्यक्ष, उनको जनरल सेक्रेटरी बनाया गया है, तो मेरा सबसे पहला सवाल उठाया है कि उनको ही नहीं बल्कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को भी हमने एक पोजीशन दी है, गुलाम सर को यूपी से निकाल के हमने हरियाणा में पोजीशन दी है, तो उनकी क्यों नहीं बात होती है? आज प्रियंका गांधी को जब एक जनरल सेक्रेटरी, वो भी एक पूर्व वेस्ट उत्तर प्रदेश की, उनको प्रवक्ता बनाया है, उनको जनरल सेक्रेटरी बनाया है, तो इतना बवाल क्यों खड़ा हो रहा है?
ये जो आप बात बोल रही हैं खुशबू सुंदर कि यूपी के पूर्वी हिस्से का प्रभार उन्हें दिया गया, इस पर मैं सवाल पूछूँगी, लेकिन जरा बताइए कि आज कौन सी ऐसी परिस्थिति है कि प्रियंका गांधी को बड़ी जिम्मेदारी दी गई?
सब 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 इतने हिले हुए क्यों हैं? सब इतने हिले हुए क्यों हैं? कौन सी बड़ी जिम्मेदारी दी गई है उनको? अगर उत्तर मतलब आज जो ये बवाल खड़ा हो रहा है, आज जो ये सब लोग बात कर रहे हैं या कह रहे हैं, जो बीजेपी वाले कह रहे हैं डायनेस्टी पॉलिटिक्स की जो बात कर रहे हैं, मैं सिर्फ इतना पूछना चाहूंगी, प्रियंका गांधी जी को एक जनरल सेक्रेटरी बनाया गया है इसलिए बवाल खड़ा हो रहा है, या उत्तर प्रदेश के पूर्व हिस्से का उनको जनरल सेक्रेटरी बनाया गया है, जिसकी वजह से पूरी बीजेपी हिली हुई आज। वजह क्या है?
नुपुर उसका जवाब ले लेते हैं। नुपुर, किस बात से बीजेपी हिली हुई है?
मैं बोल रही हूँ प्लीज़ जी। देखिए, कांग्रेस पार्टी किस नेता को किस पद्धति पे बैठाती है, अंदर लाती है, बाहर ले जाती है, ये उनका इंटरनल मामला है। लेकिन इतने साल से जो हम कहते आ रहे हैं वो आज हेंस प्रूव हो चुका है कि भाई इनके लिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए पार्टी ही परिवार है, लेकिन कांग्रेस के लिए परिवार ही पार्टी है और डायनेस्टी रूल करती है, कोई मेरिट, कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन कोई मायने नहीं रखता। अब जैसे छोटी सी बात कहूँगी, खुशबू जी अपनी बहुत हाई लेवल पे पहुँची हुई एक एक प्रोफेशनल रह चुकी है अपनी फील्ड में, इन्होंने पाँच सितारा इस लेवल का इन्होंने एक तरीके से एक प्राप्ति करी है, इतने लॉरल्स इन्होंने प्राप्ति करी है। मैं पूछना चाहूंगी प्रियंका गांधी वाड्रा जी की क्या इस तरीके से प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है? उन्होंने अपनी लाइफ में जैसे बाकी काडर काम करता है, नीचे से ऊपर तक कोई सीढ़ी चढ़ी, कोई मेहनत करी। हाँ, ये मैं ज़रूर कह सकती हूँ कि 2017 में असेंबली चुनाव जब हुए थे तो उनको इंचार्ज बनाया गया था अमेठी रायबरेली का। पांच सीट अमेठी में से सिर्फ चार, सिर्फ एक जीत पाई, चार हार गई कांग्रेस, और पांच सीट रायबरेली में से सिर्फ दो जीत पाई, तीन हार गई कांग्रेस। तो अगर ये इनकी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, देन आप लोगों को आपका डिसीजन कांग्रेस आपको मुबारक हो, हम इसमें क्या कर सकते हैं।
कौन सी योग्यता है प्रियंका गांधी में जो महासचिव बनाया गया है और प्रभारी बनाया गया है? खुशबू सुंदर।
नहीं, मैं तो नूपुर जी की बात सुनकर पहले तो शुक्रिया जो आपने मेरे बारे में इतनी तारीफ की है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल सामने रहें तो बात होती है, इंसान पीछे से भी काम करता है। और जो आप कहती हैं कि डायनेस्टी पॉलिटिक्स, मैं बताऊं कि कांग्रेस पार्टी जो है उसका इंसेप्शन 1885 में हुआ था। शायद आपकी हिस्ट्री इतनी ठीक नहीं है, जहां की आपकी भारतीय जनता पार्टी उन 1980 में, तो ग्रैंड ओल्डेस्ट पार्टी जो कहते हैं वो कांग्रेस को कहते हैं। और अभी तक हमने 60 अध्यक्ष कांग्रेस पार्टी के हम देख चुके हैं, जिनमें से सिर्फ नेहरू की फैमिली, जैसे हम कहते हैं गांधी फैमिली जो कहना चाहते हैं ये लोग, सिर्फ उनको हमने चार लोगों को देखा है। जो पहले नेहरू जी को देखा था, उसके बाद में इंदिरा जी और फिर सोनिया जी और आज राहुल जी। जहां पर 60 हम बात करते हैं कि 60 कांग्रेस प्रेसिडेंट्स में, में से सिर्फ चार गांधी फैमिली के प्रेसिडेंट्स हुए हैं। तो अगर इसको वो लोग डायनेस्टी पॉलिटिक्स कहते हैं तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि या तो उनकी सोच बहुत छोटी है या उनकी हिस्ट्री की नॉलेज थोड़ी खराब है।
मैं जरा आना चाहूंगी प्लीज,
जरा अपनी हिस्ट्री रिफ्रेश कर लें तो
नुपुर जवाब दीजिए।
बीस सेकंड, बीस सेकंड।
बात बताऊंगी।
मेरी बात खुशबू जी प्लीज़ मेरी हिस्ट्री को थोड़ा और ब्रशअप कीजिए और बताइए, जो मैंने सवाल आपसे पहले पूछा, प्रियंका गांधी वाड्रा ने कौन कौन से पद्धति पे काम किया है कांग्रेस पार्टी में, हिस्टोरिकली इसका जवाब दे दीजिए। और दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहूँगी कि टॉप मोस्ट लेवल पे हमेशा कांग्रेस पार्टी का, कांग्रेस पार्टी में गांधी परिवार का ही बोलबाला रहा है और जिसने भी गांधी परिवार के किसी परिवार के सदस्य के खिलाफ अध्यक्ष का चुनाव लड़ने की कोशिश करी है तो उनका क्या हाल हुआ है ये सब भली भांति जानते हैं जनता में। तो जरा इसी चीज का जवाब दे दीजिए कि कौन कौन से पद पे प्रियंका गांधी वाड्रा ने काम किया है पार्टी में।
खुशबू, मैं आपके पास आऊँगी। नुपुर के सवाल के जवाब को तैयार रखिएगा। सोनम महाजन को इन्वॉल्व करना चाहते हैं डिबेट में। सोनम महाजन, अमित शाह और मोदी को चुनौती दे पाएँगी प्रियंका, जिस तरह से आज लगातार कांग्रेस कहती दिख रही है?
नहीं, इसका परिणाम तो हम देख ही चुके हैं यूपी में, जब उनको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मिली थी तो वो डिलीवर नहीं कर पाई थी। बाकी जो पावर ऑफ ब्रांडिंग अगर हमें सीखनी है तो वो गांधी फैमिली से सीखनी चाहिए। इनको एग्जैक्टली पता है कब किसको पिक्चर में लाना है। आ, और एक डेफिनेटली एक सेंटिमेंट तो है ही हार का इन लोगों में ऑलरेडी विजिबल है, और इसीलिए राहुल गांधी जी आ, को पीछे करके प्रियंका गांधी को पिक्चर में लाया जा रहा है। Uh, क्योंकि आई थिंक जो इनके एलाइज हैं उनको भी राहुल गांधी की अध्यक्षता में, उनकी लीडरशिप में भरोसा नहीं है, और इसीलिए एक ऐसी महिला को लाया जा रहा है, ना तो जैसे नुपुर ने कहा उनकी कोई क्वालिफिकेशंस नहीं है और पॉलिटिक्स में वो हमेशा से इन्वॉल्व रही हैं, ऐसा नहीं है कि वो इन्वॉल्व नहीं रही हैं। 2009, 14 दोनों ही इलेक्शंस में उन्होंने कैंपेनिंग भी की है, पर बार-बार उनको जब भी इलेक्शन का टाइम आता है तो एक ऐसे प्रेजेंट किया जाता है कि उनको अभी सडनली एक as a new face launch किया जा रहा है, क्योंकि उनकी एक रिजेम्बलेंस है इंदिरा गांधी जी के साथ, तो बार बार उस इमोशन को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की जाती है। जस्ट because उनकी शक्ल इंदिरा गांधी जी से मिलती है डजेंट मीन कि वो इंदिरा गांधी बन सकती हैं। पर्सनली मैं इंदिरा गांधी जी को बहुत अप्रिशिएट करती हूँ और she is one of my favourite leaders in the Indian history. तो uh, उनकी रिजेम्बलेंस को बार बार एक्सप्लॉइट करना, देश के वोटर को बेवकूफ़ बनाना, uh, ये कोई गांधी परिवार से सीखे, बट I don't think लोग इसके लिए फॉल करेंगे।
खुशबू सुंदर, देश की जनता को, आम आदमी को आप बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये आरोप हमारे साथ जुड़ी सोनम महाजन आप पर लगा रही हैं।
जी नहीं, मैं तो सोनम जी से
बाकी पैनलिस्ट के पास
एक बात है वंशवाद की, मैं फिर कह रहा हूँ ये वंशवाद नहीं कहलाया जाएगा, इसलिए कि वो लगातार उस परिवार से आ रही हैं जो लगातार राजनीति में रही हैं। और इस बात को मैं बावजूद इसके कि मैं एक कम्युनिस्ट नेता हूँ, इस बात को मैं मानता हूँ कि निश्चित तौर पे इस परिवार के दो लोगों ने बहुत बड़ी
प्रीति जी मैं आना चाहूंगी।
नुपुर आपकी बात पर कुछ रिएक्ट करना चाह रही हैं।
सेक्रीफाइस किया है अपना जीवन दे के।
नुपुर, ये वंशवाद नहीं है, वो पॉलिटिक्स में रही हैं, वो भले ही अभी इसमें कांग्रेस में सक्रिय राजनीति में आज प्रवेश कर
और जहाँ तक बीजेपी के नुपरवाद की बात है,
प्रोफेसर,
रही हूं, लेकिन वो स्टूडेंट पॉलिटिक्स में रही हैं, ये वार्ष्णेय साहब कह रहे हैं।
देखिए आप एक एक सेकंड और बोलने दीजिए प्रीति प्लीज। आप देखिए राजस्थान में क्या हुआ, इनकी मुख्यमंत्री का बेटा आ गया, गृह मंत्री जी का बेटा आ गया, मध्य प्रदेश में क्या खुद नहीं लड़े तो उनकी डॉटर इन लॉ को दे दिया, जबकि वो कभी राजनीति में नहीं थी डॉटर इन लॉ।
प्रोफेसर मैं आपसे एक छोटी सी बात कहूंगी, आप यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, एक सवाल, एक सवाल मेरा ले लीजिए sir प्लीज। सर, सर मेरा सवाल ले लीजिए, मेरा सवाल ले लीजिए।
प्रोफेसर मेरा सवाल ले लीजिए। आपने क्योंकि स्टूडेंट पॉलिटिक्स की बात करी, आप क्योंकि खुद यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, मैं भी स्टूडेंट पॉलिटिक्स का प्रोडक्ट हूँ, अल्टीमेटली मैं 11 साल पहले थी अध्यक्षा। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि कांग्रेस पार्टी में जितनी अध्यक्षा रही हैं, उन्होंने कितनी मेहनत कर ली, अपने 15-16 साल झोंक दिए, उनमें ऐसी क्या खामी है कि उनको राष्ट्रीय महामंत्री नहीं बनाया गया, उनको बड़ा प्रभार नहीं दिया गया? देखिए, आप कुछ भी कह लीजिए, अपॉर्चुनिटी नेपोटिज्म और डायनेस्टी से बहुत आराम से आपके झोली में डाल दी जाती है। आपका प्रीवियस वर्क बिल्कुल नहीं देखा जाता, सब जानते हैं। और अंत में मैं इतना कहना चाहूंगी कि राहुल गांधी जो ये कह रहे हैं कि इन ये कर्मठ है और इनके आने से हम फ्रंट फुट पे खेलेंगे, तो राहुल गांधी मान चुके हैं कि वो अभी तक बैक फुट पे खेल रहे थे। तो ये मैं माफी चाहती हूँ, पिछले एक हफ्ते से जैसे वाजपेयी जी ने कहा बिल्कुल सच
नुपुर, ठीक है, सुनो नुपुर, नुपुर,
नुपुर,
बात है, बिल्कुल सत्य बात है,
नुपुर,
आपकी इस बात का जवाब खुशबू सुंदर देना चाह रही
मेरे को प्लीज कंप्लीट करने दीजिए।
नहीं एक
हैं।
परसों ईवीएम के ऊपर
मिनट नुपुर, आप इस बात को तो
खुशबू, मैं आपके
हार का
मानेंगी,
पास आऊँगी।
ठीकरा फोड़ दिया, प्लीज कल
खुशबू, आपने नुपुर,
नुपुर आप इस बात को तो मानोगी, आप इस बात को तो मानेंगी कि आपकी पार्टी में भी कम से कम सौ ऐसे उदाहरण हैं जो हेलीकॉप्टर ढंग से टिकट
कल परसों ईवीएम के ऊपर हार का ठीकरा फोड़ दिया, कल अमेठी से बात खड़े हुए और आज प्रियंका गांधी की बहन को आगे कर दिया।
प्रीति जी,
दी गई। आपकी पार्टी में भी सौ उदाहरण हैं पूरे हिंदुस्तान में
खुशबू जी आ रही हूँ आपके पास।
प्रीति जी,
कम से कम जो हेलीकॉप्टर ड्रॉपिंग से टिकट दे दी गई।
I am sorry, सौ ऐसे कोई उदाहरण नहीं है जो पार्टी के करता धरता है।
आप मत बताइए, मैं आपको 25 नाम तो अभी गिनवा
प्रीति जी मैं कुछ कहूं?
पार्टी के करता धरता ऐसा कोई उदाहरण नहीं है।
दूंगा, बाकी एक दिन बाद मिल लीजिएगा, सारी लिस्ट भेज दूंगा आपको।
आप कितना भी कह लीजिए, आप मुझे एक नाम बता दीजिए जो पार्टी का करता धरता पैराशूट से आया है, आसमान से टपका है।
ये गलत बात है, प्लीज। आपने निर्णय कर रखा है कि राजनीति में राजनीतिक ढंग से बात ना करके व्यक्तिगत हमले करने।
Varshney ji, I challenge you, I openly challenge you Varshney ji, I openly challenge you, आप एक बात, एक इंसान का नाम गिनवा दीजिए जो सीधा पैराशूट से पार्टी का करता धरता बना हो।
आप राजनीतिक तौर पे प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, कांग्रेस के खिलाफ लड़िए, व्यक्तिगत ढंग से मत लड़िए। प्रॉब्लम यही होती है बीजेपी वालों से कि वो व्यक्तिगत तौर पे आ जाते हैं, उससे देश की राजनीति का स्तर जो है बहुत नीचे चला जाता है।
Professor Varshney, you have to understand, I am also intelligent.
और निपुर, आप हमारे स्टूडेंट हैं, आप इस बात को समझो प्लीज।
मेरे को भी इतनी हिस्ट्री की समझ है जो शायद खुशबू जी समझती है, मुझे नहीं है।
इससे पॉलिटिक्स में गंदापन आता है, इस बात को मानिए।
मैं आपसे पूछ रही हूँ, एक नाम गिनवा दीजिए जो पैराशूट होके भारतीय जनता पार्टी में ऊपर से आसमान पर से टपक के पार्टी का करता धरता बना हो।
इंडिविजुअल अटैक ना करके आप राजनीतिक हमले कीजिए तो बेहतर होगा। आप बताइए कि साहब नोटबंदी पे क्या हुआ, बेरोजगारी पे क्या हुआ, महंगाई पे क्या हुआ, उज्ज्वला योजना की क्या कमियां हैं, फसल बीमा योजना में प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनीज को क्यों इतना ज़्यादा फायदा हो गया और किसानों को कुछ नहीं मिला, किसानों की आत्महत्याएं क्यों इतनी बढ़ गई आपके राज्य में, नोटबंदी के बाद अर्थव्यवस्था का बेड़ा गर्क हो गया, छोटे मझोले उद्योग मर गए,
समझा दीजिए ना, एक नाम समझा दीजिए जो सिर्फ परिवार और अपने सरनेम और परिवार के नाम के तहत ऊपर से टपक के पार्टी का करता धरता बनाया, बनाया हो, जिसको जिम्मेदारी दी हो। आप मेरे ऊपर ना बोलिए, मैं आपसे एक सवाल पूछ रही हूँ, आप जवाब नहीं दे पा रहे हैं।
मैं आप दोनों को चुप कराऊँगी।
लेडीज की माइक्रो सेविंग चली गई।
खुशबू सुंदर कुछ कहना चाह रही है। खुशबू सुंदर, नुपुर आरोप लगा रही है कि अगर राहुल गांधी,
आप कहां से कहां पहुंचे, मेरे सवाल का जवाब दीजिए ना। आपके पास
आप
ठीक है
जवाब नहीं है तो आप क्या
आप
नुपुर,
मुद्दा
नैरेटिव को जानबूझ के
नुपुर,
मुद्दे से भटक जाएंगे?
उस पर नहीं लाना चाहते नुपुर, आप
नुपुर, नुपुर रुक जाइए,
क्या बात कर रहे हैं
जानबूझ कर उन बातों पर
वार्ष्णेय जी रुकिए,
professor Varshney? You sound unintelligent,
नहीं आना चाहते।
वार्ष्णेय जी, नुपुर प्लीज चुप हो जाइए।
you sound unintelligent, no you sound unintelligent.
खुशबू सुंदर की टर्न है। खुशबू सुंदर, नुपुर आप पर यह आरोप लगा रही है कि राहुल गांधी अगर आज ये कहते हैं कि वो अब बैकफुट पर नहीं खेलेंगे तो इसका मतलब वो बैकफुट पर खेल रहे थे।
I had a straight question, you spoke over me.
तो क्या मतलब ये माना जाए कि राहुल गांधी नाकाम हो गए थे और इसलिए उन्होंने अब प्रियंका गांधी को आगे कर दिया है?
हाथ में नहीं होता।
चलिए सोनम,
तो नूपुर जी जरा आप जहां बैक फ्रूट और फ्रंट फ्रूट की, फ्रंट फुट की बात करते हैं, जरा उसको ध्यान रख के बात करें, क्योंकि पांच जगह पर आप हारी हैं।
सोनम 30 सेकंड में आप रिएक्ट करिए, फिर मुझे शेष जी के पास जाना है। सोनम महाजन, ठीक है, खुशबू सुंदर आपने अपना पॉइंट बता दिया। सोनम महाजन,
प्रीति जी, पहले तो ये झूठ है कि कभी भी कांग्रेस पार्टी ने नहीं कहा है। इनके नेशनल लीडर्स ने हो सकता है नहीं कहा हो, बट प्रदेशों में बहुत बार ऐसे पोस्टर्स लगे हैं प्रियंका गांधी और इंदिरा गांधी जी के साथ साथ में, जिसमें दिखाया गया है कि ये उन्हीं की छवि है। दूसरी बात, मैंने एक बहुत इंटरेस्टिंग लाइन अभी ट्विटर पे पढ़ी, किसी ने लिखा था कि किस, नहीं नहीं प्यार नहीं है, ये बेवकूफ बनाना है, इसको
अगर लोग प्यार दिखाते हैं तो उसमें हम क्या करेंगे सोनम जी?
अरे सोनम, वो तो Indira is India India is Indira का दिया था।
प्यार नहीं बोलते, इसको इसको लॉलीपॉप देना बोलते हैं।
किसने बना रहा है? कौन बना रहा है?
और एक बहुत इंटरेस्टिंग लाइन मैंने पढ़ी जो मैं साझा करना चाहूंगी पब्लिक के साथ कि प्रियंका गांधी प्रियंका गांधी जी कांग्रेस पार्टी के लिए वो विटामिन का इंजेक्शन बन गई है, जिनको, जिसको लेने के बाद थोड़ी देर के लिए तो बहुत खुशी होती है, बहुत अच्छा लगता है, फिर उसके बाद शरीर वैसा का वैसा ही हो जाता है।
सोनम जी तो पंद्रह लाख की जो बात हुई तो वो भी तो बेवकूफ़ी थी।
अगर इतना ज्यादा इनको उनकी कैपेबिलिटीज पे भरोसा है तो उनको एक परमानेंट पोजीशन दे दे। It's a clear case of disinterest. Both Rahul and Priyanka दोनों को ही शुरू से ही सियासत में कोई इंटरेस्ट था नहीं, जस्ट ये फैमिली की लेगेसी को आगे बढ़ाने के लिए उनको आगे लेके आ जाते हैं।
This is what the people want.
अगर एक आ, किसी के पिता डॉक्टर है तो जरूरी थोड़ी है कि बेटा भी डॉक्टर बनाया जाएगा।
So it's very clear legacy बढ़ानी होती तो हम उनको कब का आगे ले आते।
आप, आप जस्ट because,
अगर लेगेसी आगे बढ़ानी होती तो प्रियंका को कब का कब का आगे ले आते हम सोनम जी?
क्योंकि उनको इंटरेस्ट ही नहीं है, आप उनको, आप उन दोनों भाई बहन को इंटरेस्ट है ही नहीं। They are not a cut for politics, वो पॉलिटिक्स के लिए बने ही नहीं है। आप जबरदस्ती उनको बार-बार लाते हैं, जब इलेक्शंस का टाइम आता है तो आप उनको ले आते हैं, उसके बाद फिर वो, फिर वो बैक सीट में चले जाते हैं।
You don't decide with Rahul Gandhi winning the three major elections now. You cannot say Rahul Gandhi is not cut. Let the people of the country decide कि वो वो कट है नहीं है।
राहुल गांधी जी क्या कहते हैं कि यूपी में हम कांग्रेस की, कांग्रेस की जो सोच है उसको आगे बढ़ाएंगे।
सोनम जी, आपको सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत नहीं है कि राहुल गांधी जी कैपेबिलिटीज को आपको सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत नहीं है।
राहुल गांधी जी को अमेठी में एक किसान ने क्वेश्चन किया था तो उन्होंने कहा था जाइए जाके बीजेपी से पूछिए, क्या बात कर रहे हैं, कौन सी सोच है आपकी जिसको आप आगे बढ़ाना चाहते हैं?
जी, जाके तो बीजेपी रूल कर रही है ना।
एरोगेंस की सोच, बदतमीजी की सोच?
भाई सोनम जी सोनम जी सोनम जी, अभी जो रिज़ल्ट आए हैं, पाँच प्रदेश के रिज़ल्ट आए हैं, वो आपकी आँखों के सामने हैं। आपसे कोई सर्टिफिकेट नहीं मांग रहा है कि राहुल जी is capable of और not.
हाँ, मेरी आंखों के सामने है, बट हो सकता है कि आपने, आपकी पार्टी ने ईवीएम हैकिंग
आपसे कोई सर्टिफिकेट नहीं मांग रहा। हमारे देश के जो लोग हैं, आप ना
मैं आप
किया हो ना, आप ही के
वोट दें
दोनों को रोक रही हूं
जबान में अगर बोले,
राहुल जी को।
और मैं
कोई आपके गले पे
आप ही
अपने सभी पैनलिस्ट
छुरा रखे, आप राहुल गांधी
के जबान में अगर
से, आप दोनों
को वोट
बोले तो ऐसा भी तो हो
एक मिनट
दे, कोई कह रहा है
सकता है।
चुप हो जाइए,
आपसे?
जरूरी है कि आपने
चुप हो जाइए।
आप ना दें राहुल
लेजिटिमेट मीन्स से ही वो
हम
गांधी जी को वोट,
इलेक्शंस जीते हैं।
यहाँ पर कौन राजनीति में आने के लायक है या नहीं है उसका सर्टिफिकेट बांटने के लिए यहाँ पर नहीं बैठे हैं।
हमारा देश डिसाइड करेगा राहुल गांधी जी को वोट देना है नहीं देना है। आप नहीं डिसाइड करें ना।
मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं, शेष नारायण जी, शेष नारायण,
अरे वो अध्यक्ष बनने के बाद ही
मैं शेष जी, खुशबू जी दोनों की बात का जवाब दूंगी। प्लीज मुझे जरा प्लीज 50 सेकंड दीजिएगा। सबसे पहले Khushboo ji, front foot back foot तो राहुल जी का खुद का ही बयान है, उनसे पूछ लीजिए, क्योंकि 31 चुनाव भी उन, उनके ही कार्यकाल में हारी है कांग्रेस। और ना भूलिएगा कि बैसाखी की आदत भी उनको ही है, चाहे वो गुजरात हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, चाहे वो कर्नाटका हो। अभी हाल ही में 3 दिन में और बैसाखी उनको हार का ठीकरा, आगामी चुनाव आने वाली हार का ठीकरा उन्होंने फोड़ना शुरू कर दिया है, चाहे वो ईवीएम के ऊपर हो, चाहे वो अब हाल ही में मैं अमेठी से नहीं लड़ूंगा, अलग
अरे बीजेपी ने कितनी बैसाखियां पाल रखी मैं बताऊं?
बैसाखी की बात आप ना करें।
अलग जगह लड़ूंगा। और प्लीज मुझे प्लीज मेरी बात पूरी करने दीजिए, मैं किसी के बीच में नहीं बोल रही, मेरे, मैं किसी के ऊपर नहीं बोली।
शेर अकेला आएगा आप कहते हैं, लेकिन नहीं भी तो 25 लोग आपके साथ में एनडीए में हैं।
और तीसरा, अब
आप बैसाखी
सोलह
अपनी बहन को आगे कर
की बात
सोलह सत्रह सोलह दो
लिया,
हमसे ना करें।
सवाल सोलह।
ये राहुल गांधी, खुशबू जी मैं आपके बीच में नहीं बोली, प्लीज बोलने दीजिए। खुशबू जी मुझे प्लीज बोलने दीजिए, आपको जो जवाब देना आपको अपना समय मिलेगा प्लीज।
नुपुर, लेकिन सच्चाई तो ये है ना कि वो बैसाखी आपको भी नहीं मिली, नहीं तो दो राज्यों में आपकी सरकार बन जाती।
अब, अब रही बात, अब रही बात राहुल गांधी जी ने एक बयान दिया था,
सच्चाई तो ये भी है ना नुपुर।
प्लीज मैं, मैं जरा मैं अपनी बात पूरी कर लूँ? मैं जरा इतना भी कहना चाहूँगी कि हाल ही में राहुल गांधी जी ने एक बयान दिया था कि मोदी जी ने महिला को आगे कर दिया, उनके पीछे जाके छिप गए।
हम्म बिल्कुल।
तो क्या राहुल गांधी के अपनी बहन के पीछे जाके छिप गए? इन्होंने अपना हार का ठीकरा अपनी बहन के ऊपर फोड़ने का सोच लिया है क्या?
आ, आ।
ये सवाल तो उठता है। आगे मैं एक चीज और पूछना चाहूँगी शेष नारायण जी, मैं तो खैर इतनी नहीं घबराई हुई, मैं तो आज बड़ी प्रसन्न हूँ कि आप समझते हैं कि आज भी हमारे मतदाताओं में इतनी सूझबूझ नहीं है कि वो उस जमाने और इस जमाने में फर्क कर सके। आज का मतदाता सिर्फ नीति देखेगा, विकास देखेगा, परिवार और उसका सरनेम नहीं देखेगा। क्योंकि एक एडवर्स नेगेटिविटी तो ये भी है कि जो अपने घर में चोरी नहीं बचा पा रही, क्योंकि उनके खुद के शौहर के ऊपर सौ से अधिक और उनके ऊपर उनकी एड्स के ऊपर सौ से अधिक graft and corruption and land grabbing and land use change के केसेस
ठीक है। ठीक है, नुपुर रिएक्ट
यही तो
हैं, वो
करना चाह रही हैं।
बेटा मैं कह रहा हूँ।
नुपुर नुपुर, खुशबू
बाहर क्या देश में क्या कर पाएँगी?
तुम्हारा जो गुस्सा है वही तो मैं
रिएक्ट करना चाह रही है। शेष जी
नुपुर
एग्जैक्टली कह रहा था कि
शेष जी
जी नुपुर जी
टेंशन जो है यही तो एग्जैक्टली
शेष जी बोलेंगे, फिर खुशबू सुंदर आप
नुपुर जी
यानी मुझ गरीब पे हमला कर दिया हमसे क्या लेना देना तुम लोगों का टेंशन अपने घर रखो।
बोलिएगा। शेष जी। हाँ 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 हाँ। खुशबू सुंदर।
नुपुर जी, पहले तो ये जो घबराहट आप दिखा रही हैं कि जो आप कह रही हैं, अरे आप, अरे लेकिन आप आप मुझे अभी आपके बीच में मैंने नहीं बोला तभी मुझे जवाब देने का मौका दें।
आप हम पे हमला कर रहे तो जवाब देने का मौका तो देंगे ना।
जो घबराहट आप दिखा रही हैं, वाड्रा जी की बात कर रही हैं, वो कहीं भागे नहीं है, ना ही उनको राहुल जी नहीं है, कांग्रेस ने देश के बाहर भेगा, भजा, भे, भेज दिया है, भगा दिया है कि कहीं कहीं एंटीगुआ में जाके नहीं बैठे हैं चोरी करके, यहीं पर हैं, जो भी केसेस है यहीं पर लड़ रहे हैं, कहीं भागे नहीं है, आपकी आँखों के सामने है।
बोली तो आप, बोली तो आप।
और ये जो कोर्ट प्रूव करेगा तो आप लोग को उसके लिए डरने की जरूरत नहीं है। जो बैसाखी की बात करती हैं तो वो एनडीए में जितने अलायंस हैं, कश्मीर से कन्याकुमारी तक जो आप बात करते रहते हैं, तो वो छप्पन इंच का सीना ठोक कर कह दीजिए कि कहीं भी आपकी आप बैसाखी पर नहीं चले हैं, जरा बता दें। जहां पर बात होती है कि औरत के पीछे छुपे हैं, तो लफ्ज जरा आपको शायद इंग्लिश और हिंदी में ट्रांसलेट करते हुए थोड़ा फर्क लगता है आप लोगों को, क्योंकि वो कह रहे थे not hiding behind a woman, hiding behind a powerful woman. आप लोग बड़े मुश्किल से वो पावरफुल लफ्ज निकाल देते हैं, तो मतलब उन्होंने वहां पर महिला की बहुत ही आ, उन
चलिए, जो जिसको जो सूट करता है वो भाषा इस्तेमाल कर देता है खुशबू सुंदर। और बैसाखी की जरूरत आपको
उन्होंने पावरफुल नहीं
वो भाषा दे देते हैं।
क्या, सारी पॉलिटिकल
बोला
और एक और,
पार्टीज को पड़ती है।
खुशबू,
और एक और
जूही सिंह रिएक्ट करना
खुशबू जी उन्होंने
one plus
चाह
पावरफुल नहीं
one,
रही हैं।
बोला।
जूही सिंह,
I am
Nupur ji, one
जूही सिंह, नुपुर
sorry Khushboo ji, आप
plus one is also two.
रुक जाइए, खुशबू सुंदर रुक जाइए,
भी हिस्ट्री बताइए प्लीज।
लेकिन बीजेपी के लिए one plus one is
जूही बोलेंगी अब।
फैक्ट्स को तोड़िए
eleven,
प्लीज आप दोनों चुप हो जाइए,
मरोड़िए मत जी
one plus one is not eleven.
आप दोनों चुप हो जाइए।
प्रीति,
एक और एक ग्यारह
खुशबू सुंदर, नुपुर।
आप राहुल गांधी के मुंह में।